मेरा जलन सर्प्राइज कर लिए हो तो आप लोगों का दन्यवाद अगर नहीं किये हो तो कृपया आप सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में घंटा बटन भी दबा लीजिए ताकि भविशे में कभी भी नया वीडियो में डालो आप तक पहुंच सके अगर सब का रास्ता घं अटा बटन दबा लिए तो आप सभी को धन्यवाद एक जूट बोला जा रहा है पूरे मुल्क में ऐसा बताया जा रहा है कि जब रिपल तलाह का मुद्दा लोगसभा के अंदर आया तो पूरा पांससौ साड़े पांससौ का जो एवान था जितने एमपीस थे वो सब एक तरफ हो गए और एक शक्स अकेला वहाँ पर खड़ा रहा शरीयत की हिफाज़त करने के लिए शरीयत के खानून के अंदर जब सरकार मुदाखलत करने की कोशिश कर रही थी तो उस एवान के अंदर सिर्फ एक ही खायत था बैरिस्टर असद उत्दीन अवेसी जो खड़े रहा और इसने कहा कि नहीं मैं लड़ूंगा लेकिन उसके बाद से पूरे मुलक में एक छूट चलाया जा रहा है कि सिर्फ बैरिस्टर असद उत्दीन अवेसी उस दिन अकेले खड़ा हुआ था ये जूट इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आज आप लोगों से हम गवाही चाहते है उस दिन बैरिस्टर असद उत्दीन अवेसी अकेले नहीं थे उनके साथ मैं भी था और इतनी सारी आवाम भी उनके साथ थी आज बाइक अल्ला की इस सरजमीन से हमें एक पेगाम देना है पूरे मुलक के अंदर ये पेगाम देना है कि बैरिस्टर असद उत्दीन अवेसी उस दिन तुम अकेले नहीं थे तुनों हाद उचे करकर आपको ये पेगाम देना है हम मैं भी था तुम्हारे साथ मैं भी था और इंशालला हम रहेंगे मेरे भाईयों जिस तरह हमारे उल्माएदीन ने ये बताया है कि आज वक्त की जरूरत है कि हमें एक प्लाटफॉर्म के उपर आना चाहिए आज हद इस खदर पहुँच गई है कि हम लोग तमाशाई बन कर देखते जा रहे है और हुकुमत इस हद तक पहुँच गई है कि वो हमारे शरीयत के अंदर भी मदाखलत कर रही है और हम तमाशाई बन कर देख रहे हैं हम देख रहे हैं और कर क्या रहे हैं हम चौराहे के उपर बैठ कर ये चर्चा कर रहे हैं कि जो हो रहा है वो गलत हो रहा है हम ये चर्चा कर रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए लेकिन इसके अलावा हम क्या कर रहे हैं हमने हमारे शहर के कल इसी तरह का जब जलसा हुआ तो एक मॉलाना सहाब को हमने कहा कि आपको भी आना पड़ेगा तो उन्हों ने ये कहा कि हम सियासी जलसों में नहीं जाते है हम उनसे यादबन कहना चाहते है आज इस मुलक के अंदर जो साजिश हो रही है एक साजिश ये भी है कि मुसल्मानों को अलग-अलग मसलकों के अंदर बाटा जाए अलग अलग जमातों के अंदर तक्सीम किया जाए यहां पर जितनी भी लोग इखटा हुए है हम हो सकता है अलग अलग मसलकों से तालुख रखते है अलग अलग जमातों से तालुख रखते है लेकिन यखीन मानिये आज हम यहां पर इखटा हुए तो सिर्फ और सिर्फ मुसल्मान बोलकर इखटा हुए है कोई हमारा मस्टलक नहीं कोई हमारी जमात नहीं इसलिए मेरे भायों आज ये वक्त की जरूरत हो चुकी है आज जो कोशिशे हो रही है आपको ऐसा लगता होगा कि सिर्फ बाट ट्रिपल तलाख तक है यखीन मानिये 2018, 2019 तक RSS की ये सरकार मुसल्मानों के बहुत सारे खानूनों के अंदर छेर चार करने वाली है उन्हें इस बात का अंदाजा हो गया है उन्हें इस बात का अंदेजा हो गया है कि अगर हम इनके शरियत के खानून के अंदर भी छेर्चार करेंगे तो क्या होगा सिर्फ एक ही तो MP है जो मुखालफ़त करेगा जिस दिन बैरिस्टर असदुद्दीन अवेसी सहाब ने शरियत के लिए शरियत के तहफुस के लिए खड़े रहे उस रात टेलिविजन डिबेट के दौरान हम से ये पूछा जा रहा था मेरे साथी वारिस पठान से ये पूछा जा रहा था कि आप लोग क्यों इसका इतना बड़ा बवाल मचा रहे हो उस हैवान के अंदर तो बहुत सारे दूसरे MPs भी थे वो तो खामोश थे हम उन्हें ये जवाब दे रहे हाँ थे और भी मुस्लिम MPs वहाँ पर थे लेकिन जब वक्त की पुकार आई तो सिर्फ बैरिस्टर असद अद्दीन अवैसी ने मुसल्मान होने का हक वहाँ पर अदा किया बाखी खामोश थे क्योंकि फर्मान नहीं आया था रहुल गांदी की तरफ से कि कुछ बोलना है या नहीं बोलना है पवार सहाब ने अजाज़त नहीं दिये थे मुलायम सिंग ने फर्मान जारी नहीं किया था तो जितने भी थे खामोश थे क्योंकि उन्हें अपने आकाओं को खुश करना था और मेरा ये खायद है उसे अपने आका को खुश करना था दोस्तों हमसे ये सवाल पूछा जाएगा हमारी आने वाली नसलों कि सरिये जब ये कहेंगे कि इस शरीयत के खानून के अंदर जब बदला हो रहा था तो तुम क्यों खामोश थे हम ये कहेंगे कि हम खामोश नहीं थे हम कोशिश कर रहे थे नतीजा जो भी होगा मेरे भाईयों आज इस मुल्क के अंदर एक ऐसी जरूरत आन पड़ी है हम ये अब लोगों से कहते हैं कि आवास को तलवार की ज्छनकार बना लो जीना है तो अपनी हिम्मत को हत्यार बना लो जिस एक शक्स को देखकर तुम्हें टीबू सुल्तान की याद आए उस एक शक्स को अपनी खाम का सरदार बना लो जिसे एक शक्स को देखकर तुम्हें टीबू सुल्तान की याद आए उस एक शक्स को अपनी खाम का सरदार बना लो मेरे भाईयों बहुत हो चुका है बहुत हो चुका है हम बढ़ रहे हैं हम तक्सीम हो रहे हैं इसलिए इनकी हिम्मत हो रही है लेकिन आज अलहम्दलिल्ला इस सरदमीन से एक पैगाम जरूर जाएगा कि तुम अगर ये साजिश कर रहे हैं कि मुसल्मानों को मसलकों में बाढ़ दो तो देखो ये स्टेज गवाही दे रहा है कि मुसल्मान एक है और इन्शालला एक रहेंगे और जिपल तलाख के बारे में किसकी सरकार कौन चला रहा है सरकार को कौन वो सहाब है जो ये चला रहे है ये जो सब कर रहे है उनके बारे में तो बस इतना ही हम करें कहेंगे कि घर की दीवार तोड़ बैठे है भेरों से रिष्टा जोड़ बैठे है कहते हैं हमारी बेहनों से बड़ी हमदर्दी है कते कहते हैं हमारी बेहनों से बड़ी हमदर्दी है कते जो खुद अपनी बीवी को छोड़ बैठे है वाह साथ वाह कैसा ये निजाम है मेरे भाई ये कैसा निजाम है ये सिर्व यहीं तक नहीं रुके है ये शुरुआत हुई है पहले शरीयत के अंदर खानूम को बदलने की बात की गई उसके थोड़े दिनों के बात ये किया गया कि हज की सबसीडी हटा दो हज की सबसीडी हटा देंगे तो मुसल्मान हज को जाएगा नहीं आज इस सर्जमीन से भार्तिय जंता पाटी नरेंदर मोधी सहाब इस आवाम की तरफ से और इस मुल्क के पूरे मुसल्मानों की तरफ से कुछ कहने वाले है जरा कान खोल के सुन लो कि कल जो एक बाश्चा था आज वो नहीं है जिन्दगी भर के लिए तुमारे सर पे ताज नहीं है चौदा सौ साल से जाता है मुसल्मान हज को तुमारी सबसिडी का मोहताज नहीं है मोधी सहाब तुम समझ रहे होगे ये कर लेंगे वो कर लेंगे 2019 तक जो करना है कर लो 2014 से पहले क्या बेचते थे 2019 के बाद तैयार रहो ये आवाम वही है जो तुम को अगर वजीर आजम बना सकती है तो दोबारा हाथ में भी दे सकती है मेरे भाईयों हम आप से सिर्फ ये इलतिजा करने के लिए आए है हमारी अलग-अलग सियासी जमाते हो सकती है हम अलग-अलग फिर्फों में बटे हुए हो सकते है लेकिन आज वक्त की जरूरत है इस मुल्क की ये जरूरत हो गई है कि हम लोग एक प्लाटफॉर्म के उपर आना चाहिए इस मुल्क के अंदर एक ऐसा माहौल तयार किया जा रहा है कि इस मुल्क के अंदर हमारी बेहनों तो बहुत ज्यादा अत्याचार सहनाक पड़ रहा है भारतिय जन्ता पार्टी की तरफ से एक ऐसा माहौल तयार किया जा रहा है कि मुसल्मानों के अंदर हर दूसरा शोहर अपनी बीवी को तलाख तलाख छोटी छोटी बातों के उपर दे देता है और सिब भारतिय जन्ता पार्टी नहीं ये जो सामने खड़े हैं ये लेके इन्होंने भी अपना काम खुब अन्जाम दिया है रोज रात को इस मुल्क के अंदर कोई बड़ा मुद्दा नहीं बचा है सिर्फ तलाख का मुद्दा बचा हुआ है मेरे भाईयों हम हैना हमारी बेहनों की इफाज़त के लिए आप फिकर मत करो और अपने मुद्दी साहाब को भी कहतो फिकर करने की जरूरत नहीं रहे अलहम्दलिल्ला हमारी खाम के लिए हम काफी है बहुत बहुत शुक्रिया